हेलो फ्रेंड्स मंजीपूर्च चैनल पर आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे मीठे शक्कर बारे जो फड़ा फड़ बनकर तयार हो जाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी इसके लिए सबसे पहले छोटा पाउल लेंगे इस पाउल है मैंने हाफ कब पेस जल्दी हो जाएगा और याद रुकिए जो मेजर मेंट प्लिया ने पीसी वी शक्कर का लिया है यदि आप शक्कर पीसी वी नहीं नहीं लेते हैं तो उसका मेजर मेंट अलग होगा तो अब हम इसे थोड़ा साइड में रखतेंगे यह तब तक शक्कर हमारी जोए गुल के अधिना डाले और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो तो तीस्पून गी डाले के बाद आप देख सकते हैं जब हम इसे यह कर रहे है तो यह इतना अच्छे से नहीं बन रहे है इसमें टू टीस्पून और डालेंगे ताकि हमारे चूप शक्कर पारे है बहुत ही भी 4 TJD डाला है चाहिए तो आप इसमें ऑलड नेकिन गी से ज्जदी कुरकुरा पनाता है अब देख सकते हैं हमारा जो तरीक्य से ंंगरा है तो मतलब हमारा मंवेंचो है इस से जादा घीह सराइब अब इसमें बhone पिंच ऑलेंगे ड़न जायफैल पौडर पाउडर से वाइटि टो को सिर मिक्स करसे लेंगे और अब इसावी पानी से हम इसे बाने इसे नहीं को सिर टोऑल प्षाल एकरा या दम से तो नहां कि यह हमारा डो जो है बित्पन गया है अब हम इसे ठाक के रख देंगे अब इस तरह से डो बना के इसे बेल लेंगे हमारे चपाती बन के तयार है अब हम इसे साइट सीस तरह सी कॉर्णर काट लेंगे ताकि हमारे जो शक्कर पारे इसका सही अच्छा है कि अवाई कि रख बना काट भाते है अब हम इसे फ्राइ कर लेंगे इसे हमें मीडियम फ्लेम में होने देना है ताकि अंदर से कच्छे ना रहें हलके गुलाबी होती है उसे निकाल लेंगे मीठे शक्कर पारे बन कर तयार है यह बहुत ही क्रंची और टेस्टी बने है और यह बहुत ही आसानी से फटाफट बनकर तयार हो गए है आप इन्हें दो से तीन महिने एर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं तो यह थी हमारी आज की रसिपी यदि आपको आज की रसिपी पसंद आए तो कमेट में ज़रूर बताए लाइक और शेयर करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकिशन आपको बिल सके थैंक यू